So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत एचएएल के साथ हम करने वाले हैं। एचएएल में आने वाले कुछ दिनों में यहाँ पर काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है, काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आने वाली है और उससे पहले इसकी सारी तैयारियाँ स्टार्ट हो गई है। एचएएल में आज हमें काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आई। पिछले कुछ दिनों से गिरावट हम देख रहे थे। बजट में यहाँ पर जो एक्सपेक्टेशंस थी वो नहीं रही, बट हाईएस्ट एलोकेशन यहाँ पर डिफेंस में ही रहा। और उसी के साथ अगर देखा जाए तो एचएएल में अब धीरे धीरे रिकवरी स्टार्ट हो गई है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड चार हज़ार नौ सौ आठ रुपये के लेवल पे स्टॉक ने हमें क्लोजिंग दी। 77.95 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को आज मिले। पिछले पाँच दिनों में अगर आप देखो काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस नज़र आए। यहाँ पर तेईस जुलाई के दिन काफ़ी बड़े फॉल भी हमने देखे, काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर हमने देखी थी, बट उसके बाद थोड़ी बहुत रिकवरी यहाँ पर रही। एक महीने में अभी भी स्टॉक नेगेटिव ही रिटर्न दे रहा है, बट आज 77.95 रुपीज़ तक के अच्छे रिटर्न्स कंपनी की ओर से देखने को मैं मिले हैं। यहाँ पर कुछ बड़ी न्यूज़ है जिसे हम डिस्कस करते हैं। पहले मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ, कल हमने इसके बारे में डिस्कस किया था और इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट आ सकता है, ये चीज़ भी मैंने कही थी। यहाँ पर कल अगर देखा जाए तो बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट हुआ था कल के दिन, और बिल्कुल एच एल और T S L, T S L की अगर हम बात करें, टाटा एडवांस की अगर बात करें टी एस एल, तो ये काफ़ी हद तक अगर देखें इसमें इन्वॉल्व रहे हैं। India India test second phase of की बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम, तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें इसका टेस्ट किया गया, ओडिशा में इसका टेस्ट किया गया था। The defence research and development organisation DRDO की ओर से ये चीज़ें कही गई थी। वेंसडे के दिन सक्सेसफुली फ्लाइट यहाँ पर टेस्ट कर ली गई। The second phase of India's ballistic missile defence system of the Odisha court coast to thwart threat from missile with range of five hundred five thousand kilometre के अराउंड तक की थी। तो डिफेंस मिनिस्ट्री की ओर से क्लियरली अनाउंसमेंट कर दिया गया था। और इसमें एच एल अगर देखें तो बिल्कुल इन्वॉल्व रहा है। एच एल और टाटा एडवांस सिस्टम की अगर हम बात करें तो वो भी इसमें इन्वॉल्व रहा है। और इससे पहले अगर देखें दोनों ही यहाँ पर बड़े फर्म्स की ओर से अगर देखें बड़ी मीटिंग्स हुई थी और फाइनली ये सक्सेसफुली जो टेस्ट किया गया उसके बाद स्टॉक में आप देख सकते हो एक अच्छी ग्रोथ भी नज़र यहाँ पर आ जाती है। एक चीज़ में अगर मैं आपको कहूँ तो बिल्कुल एक बड़ी न्यूज़ आने वाली है। H L prepare for L C H Prachand production ahead of contract sign in. तो यहाँ पर अगर देखिए बिल्कुल एच एल जो है प्रिपेयर प्रिपेयरिंग इन्होंने स्टार्ट कर दी है एल सी एच प्रचंड के प्रोडक्शन की।
यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट साइन होने से पहले, बट जल्दी इसका कॉन्ट्रैक्ट अगर देखें साइन होने वाला है और स्टॉक में एक बड़े लेवल पे एक बड़ी ग्रोथ नज़र आने वाली है। In a move of highlighting proactive strategy, Hindustan Aeronautics Limited HAL has begun procuring materials for the light combat helicopter Prachand even before finalizing contract with the ministry. तो यहाँ पर अगर देखिए जो भी मटेरियल यहाँ पर लगने वाला है उसके लिए काफ़ी हद तक ये तैयारी इन्होंने स्टार्ट कर दी है। एक सौ छप्पन यूनिट यहाँ पर इनके ओर से तैयार की जाएगी। एक सौ छप्पन प्रचंड यहाँ पर जो हेलीकॉप्टर्स हैं इन्हें तैयार यहाँ पर किया जाएगा और इसमें से अगर देखिए इंडियन आर्मी को 90 यूनिट्स दी जाएगी और इंडियन एयरफोर्स को 66 यूनिट्स यहाँ पर दी जाने वाली है। बिल्कुल यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर ध्यान दो। Starting material procurement early, HAL aims to significantly reduce production lead time. This strategy follows the successful delivery of 15 limited series production LSP. तो यहाँ पर अगर देखिए अभी से काम इन्होंने इसीलिए स्टार्ट कर दिया गया है कि आने वाले टाइम में अगर देखें इसे जल्दी तैयार करने में टाइम ना लगे, प्रोडक्शन की जो टाइमिंग है उसमें यहाँ से बिल्कुल रिड्यूस यहाँ पर किया जाएगा। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए एच एल में इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आने वाला है। अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स की अगर हम बात करें तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। तो एच एल में अगर देखें बिल्कुल यहाँ पर इसके लेवल्स को आगे हम डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले अगर मैं आपको क्लियर कर दूं कि आने वाले टाइम में कई बड़े इवेंट्स यहाँ पर रहने आएंगे। एच एल की अगर हम बात करें इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं। तो 9 अगस्त 2024 क्वार्टर वन एफ वाई ट्वेंटी फाइव के जो रिजल्ट्स है यहाँ पर अनाउंस हो गए। तो बिल्कुल 9 अगस्त 2024 के लिए आपको यहाँ पर रेडी रहना है। यहाँ पर बेहतरीन रिजल्ट आने की पूरे पूरे चांसेस नज़र आ सकते हैं। अब बात करें अगर यहाँ पर dividend की, तो कंपनी की ओर से तेरह रुपये पर इक्विटी शेयर का dividend यहाँ पर अनाउंसमेंट किया गया था। 21 अगस्त 2024 जो है इसके dividend की एक्स dividend डेट है। बिल्कुल 21 अगस्त 2024 से पहले अगर आप इसे बाय करते हो तो आपको यहाँ पे तेरह रुपये पर इक्विटी शेयर हर शेयर पे आपको मिलने वाले हैं। तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल आप रेडी रह सकते हो। एच एल में देखिए अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स बड़े इवेंट्स आने वाले हैं, बिल्कुल आप तैयार रहो। और जो नेक्स्ट स्टॉक है इसके लेवल्स हम डिस्कस करेंगे आगे। बी एल की अब बात कर लेते हैं। बी एल की अगर हम बात करें तो बिल्कुल स्टॉक में आप देखोगे तीन सौ दस रुपये पैंतालीस पैसे तक की एक बेहतरीन तेज़ी नज़र आई। नौ रुपये तक की काफ़ी अच्छे रिटर्न स्टॉक की ओर से देखने को मिले। जो लेवल्स हमने कल डिस्कस किए थे उन लेवल्स के हिसाब से इन पर्टिकुलर शेयर्स की ओर से बेहतरीन रिटर्न देखने को हमें मिलते हैं। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक में गिरावट भी रही, बजट के दिन काफ़ी बड़े फॉल भी हमने देखे, बट उसके बाद एक रिकवरी भी हमने देखी। एक महीने में स्टॉक में कई बड़े फॉल्स भी रहे, बट अब ये रिकवरी की ओर धीरे धीरे शेयर जा रहा है और कई बड़े फर्म जो है इसमें पॉजिटिव भी है। यहाँ पर अगर देखें Astra microwave, B L, solar industries, तो यहाँ पर अगर देखें कई बड़े जो ब्रोकरेज फर्म्स है उनकी ओर से पॉजिटिव रेटिंग यहाँ पर दी जा रही है। इन पर्टिकुलर शेयर्स की अगर हम बात करें तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। बड़े बड़े टारगेट्स यहाँ पर अगर देखें कुछ फर्म्स की ओर से इसमें दिए जा रहे हैं तो बिल्कुल यहाँ पर आप इस पर्टिकुलर शेयर्स में पॉजिटिव रह सकते हो। यहाँ पर अगर देखें टारगेट प्राइस 300 का था आ, पहले भी, और ऑलरेडी ये 300 को क्रॉस कर चुका है, तो बिल्कुल आप आगे भी इसमें पॉजिटिव रह सकते हो बीएल में। लेवल्स की बात कर लेते हैं, लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए। तो पहले हम बात करेंगे एच एल के लेवल्स की। तो एच एल के लेवल किस तरीके से काम कर रहे हैं, तो कल फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हमने कुछ लेवल आपके साथ डिस्कस किए थे, एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स के हिसाब से स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए। तो बिल्कुल यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो, हमने कहा था कि ऊपर से स्टॉक में रेजिस्टेंस है, डाउन साइड की ओर से स्टॉक में अगर आप देखो सपोर्ट नज़र आता है। बिल्कुल यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का स्टॉक ने बताया था, ऊपर से यहाँ पर रेजिस्टेंस भी था और बीच में अगर देखिए हमने एक सपोर्ट के बारे में भी कहा था, तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए बीच में जो रेंज हमने बनाई थी उस पर भी इसने मल्टीपल टाइम सस्टेन किया। और ब्रेकआउट की अगर बात की जाए तो बिल्कुल स्टॉक में ब्रेकआउट तो हमें कल ही यहाँ पर हमने कहा, कहा था कि ब्रेकआउट फाइनली मिल सकता है ऊपर की ओर, क्योंकि ऑलरेडी ये सपोर्ट ले चुका है। और एग्जैक्टली आप यहाँ पर 15 मिनट की चार्ट फ्रेम पर क्लियर इसे देख सकते हो। तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट हमें मिल रहा है, ठीक है। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर मिला, आज इसने ब्रेकआउट यहाँ पर दिया, आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ऊपर गया, फिर यहाँ पर साइडवेज है, बट आगे भी ये शेयर में एक बड़े लेवल बड़े रिटर्न्स देखने को हमें मिल सकते हैं। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पर आप पॉजिटिव रहो। स्टॉक में अगर आप देखोगे तो बिल्कुल यहाँ पर एक रेजिस्टेंस स्टॉक में अगर आप देखो ऊपर से भी फेस होता हुआ नजर आ सकता है, और डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो बिल्कुल एक सपोर्ट भी यहाँ पर नजर आता है। साथ ही अगर आप देखो आप कह सकते हैं कि एक रेंज के अंदर अभी भी ये शेयर फंसा हुआ है, बट जैसे ही यहाँ पर इस रेंज का ब्रेकआउट हमें आगे मिलता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें अपसाइड की देखने को मिल सकते हैं। तो एक प्रॉपर सेटअप यहाँ पर बन चुका है। तो आने वाले टाइम में क्या टारगेट्स इसमें होंगे, किन लेवल्स के अराउंड तक ये स्टॉक जा सकता है, तो हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। अब बात करें हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, तो बिल्कुल यहाँ पर जो एच एल में लेवल्स हमने डिस्कस किए एग्जैक्टली वही चीज़ें हमने बी एल में भी कही थी, और साथ ही कहा था कि ऊपर की ओर एक ब्रेकआउट यहाँ पर मिलेगा। और एग्जैक्टली यहाँ पर हमने कल कहा था कि यहाँ पे मल्टीपल टाइम स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया है, ब्रेकआउट इसने दिया बट डाउन आ गया। तो ऊपर की ओर मैंने कहा कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पर ले रहा है, बट ये रेजिस्टेंस को अगर ब्रेक करता है तो अच्छी रैली आ सकती है। और एग्जैक्टली आप देख भी सकते हो डाउन साइड की ओर से ऑलरेडी सपोर्ट तो यहाँ पर था ही था, बट यहाँ पर इसने अगर आप देखोगे लेवल को काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ब्रेक किया। आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें अपसाइड की देखने को मिली। इस पर्टिकुलर रैली के बाद स्टॉक ने अगेन यहाँ पर अगर आप देखोगे सस्टेन किया, सस्टेन करने के बाद स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है। तो बिल्कुल ब्रेकआउट हमने कल ही डिस्कस कर लिया था कि ब्रेकआउट यहाँ पर मिलने वाला है और एग्जैक्टली वो चीज़ हमने देखी। ब्रेकआउट हमें यहाँ पर मिला।
303 302 के लेवल के अराउंड और शेयर कंटिन्यू ऊपर जा रहा है। और ऊपर अगर देखें बड़े लेवल अभी भी इसका वेट कर रहे हैं, बड़ी रेंज यहाँ पर अभी भी आनी बाकी है, तो बिल्कुल आगे मैं डिस्कस करूँगा कि ये बड़े लेवल तक भी जा सकता है। एक स्प्लिट शेयर को डिस्कस करते हैं। बालमेर इन्वेस्टमेंट लेवल इन्वेस्टमेंट की बात करें तो नौ सौ साठ रुपये का शेयर है, सात रुपये पचपन पैसे तक की बढ़त है। और कंपनी की ओर से अगर देखें एक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया है। स्प्लिट कितना दे रही है, टेन इस टू वन का स्प्लिट यहाँ पर रहेगा। एक शेयर के ऊपर दस शेयर जो है टूटे गए, एक शेयर बिल्कुल दस शेयर में टूटने वाले हैं। नौ अगस्त 2024 से पहले अगर आप बाय करते हो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा ही मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है, तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.